Hi guys and welcome back to my channel FZ classes. तो गाइस आज है तारीख ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर और है वेडनेसडे। आज हम thehindu न्यूज़पेपर को एनालिसिस करेंगे और इस न्यूज़पेपर में देखेंगे कि कौन-कौन से आर्टिकल हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले पेज पर एक आर्टिकल हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो है E W S quota does not erode rights of S C, S T and O B C centre. Centre ने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि जो E W S economic weaker section quota है ये ख़त्म नहीं करेगा एस सी, एस टी और ओ बी सी के राइट को लेकर। The ten percent quota for economic weaker sections E W S of society does not erode the rights of the scheduled caste, the scheduled tribes और the other backward classes. Attorney general of India K K Venugopal, जो कि क्या करते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, अ, इन गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं सुप्रीम कोर्ट में। K K Venugopal submitted before a constitution bench led by Chief Justice of India U U Lalit on Tuesday. Mister Venugopal for the center said the EWS quota was given independent of already existing, यानी कि EWS कोटा ऐसे दिया जाएगा बिल्कुल इंडिपेंडेंट, जैसे कि अभी 50% रिजर्वेशन ग्रांट हुआ है बैकवर्ड क्लासेस के लिए जिसके अंदर शेड्यूल्ड कम्युनिटीज़ और ओबीसी आती हैं। तो इस आर्टिकल में हमारे लिए दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक तो ईडब्ल्यूएस कोटा और एक अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल की पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आ-, ये आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में भी मेंशन देखने को मिल जाएगा आर्टिकल 76 में। तो सबसे पहले, तो सबसे पहले ईडब्ल्यूएस कोटा के बारे में देख लेते हैं। तो ईडब्ल्यूएस कोटा कब मिलेगा? जब आप ईडब्ल्यूएस के अंदर आएंगे, तो इसलिए आपको ईडब्ल्यूएस की कंडीशन समझनी पड़ेगी। इकोनॉमिक वीकर सेक्शन एक इंडिया में सब कैटेगरी है पीपल की जिनकी इनकम, जिनकी इनकम 8 लाख से कम हो। कितनी? 8 लाख से जिनकी इनकम क्या हो, कम हो, वो ईडब्ल्यूएस के अंदर आएंगे, सिर्फ उन्हें ही कोटा मिलेगा। And who do not belong to the any such category such as S C, S T, O B C across India, nor to M B C in Tamil Nadu. यानी कि उस कैटेगरी में वो भी बिलोंग नहीं करेंगे जो एस सी, एस टी और ओ बी सी में हो इतनी इनकम के साथ, ना एम बी सी तमिलनाडु की। A candidate does not fall under S C, S T, O B C and fulfills the EWS economic criteria are to be part of the EWS category. अब इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री हमें जाननी पड़ेगी अगर हमें EWS कोटा के बारे में समझना है। तो ऑन सेवन्थ जनवरी 2019 में यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने अप्रूव किया था कि हम 10% रिजर्वेशन देंगे गवर्नमेंट जॉब्स और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में ईडब्ल्यूएस के लिए और जनरल कैटेगरी में। कैबिनेट ने डिसाइड किया कि ये जो है एग्जिस्टिंग 50% रिजर्वेशन फॉर एससी और एसटी और ओबीसी के लिए, ये इससे क्या होगा, आ, ये इसके ऊपर चला जाएगा। ऑन 8 जनवरी 2019 में कॉन्स्टिट्यूशन में 124th अमेंडमेंट बिल 2019 लाया गया, जो इंट्रोड्यूस हुआ लोकसभा में, lower house of the parliament, and वो पास हुआ सेम ही डे राज्यसभा से। Bill was pass by the upper house Rajya Sabha on 9 January. President Ramnath Kovind ने इसमें क्या दे दी, एसेंट दे दी, अनुमति दे दी to the bill on 12 जनवरी 2019 में। एक गैजेट रिलीज किया गया बिल के लिए और उसको लॉ में बदल दिया गया और वो फोर्स में कब से आया, 14 जनवरी 2019। 103rd amendment of the Constitution of India amending Article 15 का 6, 16 का 6 of the Constitution of India permit कर दिया कि 10% रिजर्वेशन मिलेगा ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। A number of state cabinets approve the law and announce their intentions to implement the 10% EWS, यानी कि जो स्टेट कैबिनेट थे उन्होंने भी इस चीज़ को अप्रूव कर दिया। ऑन 10 जनवरी 2019 में यूथ फॉर इक्वलिटी एक एनजीओ है जिसने इसको कास्ट बेस्ड पॉलिसीज बताया। उसने चैलेंज किया amendment of to the Supreme Court of India on the ground of that it breaches the 50% reservation ceiling set by the same court. The group said it fully support EWS reservation but wants this to done by converting the existing 27%. यानी कि पहले क्या थे, 27% ओबीसी के लिए कोटा था, तो उसने कहा ये क्या है, इक्वलिटी नहीं है, आपने एक को तो दे रखा 27%, एक को दे रखा सिर्फ 10%। Into economic means test non caste based quota instead the staying within 50% cap set by the apex court. Conversely leaders of the backward classes welfare groups ने अप्रोच किया सुप्रीम कोर्ट में, यानी कि उन्होंने प्ले डाली opposing reservation for EWS groups together, यानी कि इस चीज़ को अपोज किया कि ईडब्ल्यूएस ग्रुप्स को, अ, रिजर्वेशन कम दिया जा रहा है। Arguing that EWS group did not meet the reservation criteria of the same court had specified in an earlier case. On 25 जनवरी 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने रिफ्यूज कर दिया कि हम वो 10% रिजर्वेशन को ही देंगे जनरल के ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में इन गवर्नमेंट जॉब्स और एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में। ऑन 6 अगस्त 2020 में गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि हम, अ, 5 मेंबर बेंच बनाएँगे जो इस केस को क्या करेगी, सुनेगी। अब हमने ईडब्ल्यूएस कोटा के बारे में पूरी डिटेल में जान लिया। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं। इसी आर्टिकल में एक और पोस्ट जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो है the attorney general of India. ये एक इंडिया का चीफ लीगल एडवाइजर होता है। इसका प्रिंसिपल एडवोकेट होते हैं before the Supreme Court of India, यानी कि, अ, इसका जो प्रिंसिपल है वो एडवोकेट है, यानी कि वकील की तरह काम करता है इंडियन गवर्नमेंट के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में। अपॉइंटेड होते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से on the advice of the union cabinet under article 76 का clause first of the constitution, और पोस्ट भी होल्ड करते हैं during the pleasure of the president. They must be a person qualified to be appointed as जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। ये ऐसे पर्सन होने चाहिए जो क्वालिफाइड होने चाहिए किसके लिए, सुप्रीम कोर्ट के जज को, जज के अपॉइंट होने तक, यानी कि ऐसी इनकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट का जज इन्हें बनाया जाए तो बन जाए।
Hence they must have been a जज of an high court for five years. अगर ये भी ना हो तो ये पाँच साल के लिए हाई कोर्ट के जज होने चाहिए और एडवोकेट होने चाहिए दस साल के लिए हाई कोर्ट के, और an eminent jurisdiction in the opinion of the president. Thirteenth and current attorney general कौन है हमारे? K K Venugopal. He was appointed किए गए थे उन्हें प्रेसिडेंट के द्वारा रामनाथ कोविंद में 2020 में। He began his service on 30 June 2017। Mukul Rohatgi हमारे 14 एजीआई होंगे फ्रॉम 30 सितंबर 2022 से। मुकुल रो-, रोहतांगी सर्व करेंगे एज सेकंड टेनर, उनका सेकंड टेनर होगा, यानी कि पहले भी वो बन चुके हैं अटॉर्नी जनरल। अब इसके बारे में थोड़ा शॉर्ट में देख लेते हैं। टाइप क्या है? जुडिशरी ऑफ इंडिया है, एब्रीवेशन एजीआई। रेजिडेंस कहाँ है इनका? New Delhi India. अपॉइंट कौन करता है इन्हें? President of India on the advice of union cabinet. Term length क्या है इनकी? पर डिस्क्रिप्शन ऑफ द प्रेसिडेंट, यानी कि during the pleasure of the president. ये कौन से, अ, क्लोज में दिए गए हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, कौन से आर्टिकल में दिए गए हैं? तो article 76 of the constitution. Formation कब हुई थी इनकी? 28 जनवरी 1950 में इस पोस्ट को लाया गया था। फर्स्ट होल्डर कौन थे इस पोस्ट के, यानी कि पहले अटॉर्नी जनरल कौन थे? एम सी सेटावल, सेतालवेड। और डिप्टी क्या देखने को मिलते हैं? Solicitor general of India. Deputy मतलब कि सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया क्या होता है, जो इस पोस्ट के लिए अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की हेल्प करता है, यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की जो हेल्प करता है किस चीज़ को बनाने के लिए, केसेस को सॉल्व करने के लिए और अदर काम करने के लिए, यानी कि ये क्या होता है, इसका हेल्पर होता है solicitor general of India attorney general का। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो टेस्ट एंड कंटेस्ट में दिया गया है। तो न्यूज़ इन नंबर्स में सबसे पहली न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। A rise in the number of new subscriber with the E F E P F O, Employees Provident Fund Organization. अभी उसमें क्या हुआ है, उसके जो सब्सक्राइबर हैं यानी कि उसमें जो पार्टिसिपेट करने वाले लोग हैं उनमें तेजी देखने को मिली है। 18.23 lakh the number of new subscriber who registered जिन्होंने किया है ई पी एफ ओ में इन जुलाई में। ये 24.848% राइज देखने को मिला है compare to the year ago period, यानी कि एक साल पहले से। According to the provincial, uh, payroll data of E P F O, around 10.5 lakh members of the total new members have come under the social security cover of E P O, यानी कि इनमें से 10 लाख लोग क्या आते हैं ई पी एफ ओ के क्या आते हैं, सिक्योरिटी कवर में आते हैं। अब इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ई पी एफ ओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ई पी एफ ओ क्या है, एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन।
एक one of the two main statutory social security bodies है। यानी कि गाइज दो तरह की बॉडी होती है, एक होती है स्टेट्यूरी और एक होती है नॉन स्टेट्यूरी। स्टेट्यूरी बॉडी वो होती है जो कि एक्ट से बनाई जाती है और नॉन स्टेट्यूरी बॉडी होती है जो कि एक्ट से नहीं बनाई जाती। तो एक स्टेट्यूरी सोशल सिक्योरिटी बॉडी है, under the government of India के अंडर आती है, ministry of labour and employment. ये आपको याद रखना है, किसकी मिनिस्ट्री के अंदर आती है, ministry of labour and employment. और रिस्पॉन्सिबल है regulation and management of provident fund, यानी कि जो प्रोविडेंट फंड कटता है एम्प्लॉय का, उसकी आ, कमाई के उसको बाद का जो पैसा होता है वो कटता है, उसे कंपनी रख लेती है और जब उसकी रिटायरमेंट हो जाती है जब दे देती है, उसको क्या बोलते हैं, पीएफ। तो उसके रेगुलेशन, उसके मैनेजमेंट के लिए क्या है, ईपीएफओ रिस्पॉन्सिबल है। The other being employees state insurance है। इसके अलावा क्या है, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस है। ईपीएफओ एडमिनिस्टर करती है मैंडेटरी प्रोविडेंट फंड के लिए, ऑल्सो मैनेज करती है social security agreement with other countries. International works workers are covered under EPF plan, यानी कि ईपीएफओ का जो प्लान है उसके अंदर इंटरनेशनल वर्कर भी आते हैं। Countries where bilateral agreement have been sign, जहाँ पर इंडिया के बायलैटरल एग्रीमेंट साइन हो चुके हैं उन कंट्रीज के साथ सिर्फ। As of May 2021 19 such agreement आए थे प्लेस में। EPFO top decision making body है सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी की, सीबीटी की। एक स्टेचुरी बॉडी है जिसको स्टेब्लिश किया गया था एम्प्लॉयज़ के द्वारा। Employees fund, employees provident fund and miscellaneous provisions EPF and MP act 1952 के द्वारा। एज ऑफ 2018 में more than 11 lakh crore billion are under EPFO management, यानी कि इतना पैसा ईपीएफओ के मैनेजमेंट में आया है। ऑन फर्स्ट अक्टूबर 2014 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था universal account number E employees के लिए, जिसको कवर किया था ईपीएफओ ने to enable provident fund number portability, यानी कि जिससे क्या हो सके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको प्रोविडेंट फंड मिल सके। अब इसके बारे में थोड़ा सा शॉर्ट में जान लेते हैं। तो ये फॉर्म हुई थी 4 मार्च 1952 में। ज्यूरिडिक्शन किसके अंडर आती है, सिर्फ इंडिया, इंडिया के अंदर। हेडक्वार्टर्स का भविष्य निधि भवन देखने को मिल जाएगा, Bhikaji Cama place, new Delhi. Statutory body है, इसके एग्जीक्यूटिव नीलम एस रॉय है, सीपीएफसी है वो। पेरेंट डिपार्टमेंट किसके अंदर आती है, आपको बहुत ज़रूर याद रखना है, ministry of labour and employment, government of India. Parent statutory body कौन सी है इसकी, सीबीटी, यानी कि सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी के पेरेंट है ये, यानी कि पेरेंट स्टेचुरी बॉडी कौन सी है इसकी, यानी कि इसके ऊपर कौन काम करती है, सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी। अब हमने ईपीएफओ के बारे में भी जान लिया। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो इसी पेज पर दिया गया है। हमें क्या पढ़ना है, डिटेल में लंपी स्किन डिसीज के बारे में पढ़ना है, क्योंकि अभी राजस्थान में और बहुत सारे स्टेट, केरला, कर्नाटक में इससे बहुत ज़्यादा कैटल्स की डेथ देखने को मिली है। तो हमें इसके बारे में पढ़ना है, लंपी स्किन डिसीज़ के बारे में।
तो लंपी स्किन डिसीज एलएसडी एक इन्फेक्शियस डिसीज है जो कैटल में होती है by the virus of family. जिस वायरस से होती है उस फैमिली का नाम क्या है? पॉक्सीवेरिडी। इसको हम नेथलिंग वायरस भी बोलते हैं। डिसीज में क्या होता है? फीवर हो जाता है, सुपरफिशियल लिम्फ नोड्स हो जाते हैं, यानी कि धब्बे से पड़ जाते हैं कैटल के बॉडी पर, और मल्टीपल नोड्यूल्स देखने को मिल जाते हैं जिनकी मेजर कितना होता है? Two to five centimetres. On the skins, mucous membranes including those of the respiratory and gastro gastrointestinal intestinal tracts. Infected cattle also may develop edematous swelling, उनमें स्वेलिंग देखने को मिल सकती है उनके लिम्स में, उनके एग्जिबिट लैमनेस में। वायरस का इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इम्प्लीकेशन देखने को मिल जाएगा since affected animals tend to have permanent damage to their skin, उनकी स्किन बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, lowering the commercial value of their hide. Additional the disease often result in chronic debility, उनका जो मिल्क का प्रोडक्शन है वो घट जाता है टेक कैटल का, उनकी पुअर ग्रोथ होती है, इनफर्टिलिटी, अबॉर्शंस एंड समटाइम्स उनकी डेथ भी हो सकती है। Onset of a fevers occurs almost one week after infection by the virus. Initial fever इसमें 41 डिग्री सेल्सियस देखने को मिल सकता है and persist for one week. At this time all the superficial lymph nodes large हो जाएँगे और भी जो उनके धब्बे से हैं उनके शरीर पर वो भी क्या हो जाएँगे, लार्ज हो जाएँगे इस वायरस की वजह से। Nodules in which the disease is characterized by appear 7 to 19 days after virus inoculations. Coinciding with the appearance of a nodules, discharge from the eyes and nose becomes mucopurulent. अब देख लेते हैं इसके बारे में शॉर्ट में थोड़ा सा। तो लंपी स्किन डिसीज की वायरस की क्लासिफिकेशन देखें तो इसका रीलम आपको वेरिदनेवेरिया देखने को मिल जाएगा। किंगडम इसका क्या है? बैन, बैन फोर्डिवीरिया। फिलम क्या है इसका? न्यूक्लियोसाइटो विरिटो विरिकोटो। क्लास कौन सी है इसकी? पोकिसो विरिसिटोसिटेस। ऑर्डर कौन सा है इसका? सीटो विरल्स। और फैमिली कौन सी है इसकी? फैमिली जरूर याद रखनी है आपको, पॉक्सी पॉक्सवीरिया डिया। जीनिस कौन सा है इसका? जीन्स कैप्री पॉक्सी वायरस। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो इससे नेक्स्ट पेज पर दिया गया है, टेस्ट एंड कंटेस्ट से। इसमें डेली क्विज के बारे में आपको एक आर्टिकल देखने को मिल जाएगा। अभी ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर यानी कि आज के दिन क्या कहलाया जाता है? International day of peace. International day of peace को ऑब्जर्व किया जाता है एनुअली ईयरली सितंबर ट्वेंटी फर्स्ट पर। अब इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, हमें इसके बारे में थोड़ा सा जानना है, इंटरनेशनल डे ऑफ पीस के बारे में, क्योंकि वन डे एग्जाम में जो डे होते हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत पूछ लिया जाता है। इंटरनेशनल डे ऑफ पीस, इसको हम वर्ल्ड पीस डे भी बोल सकते हैं। ये एक यूनाइटेड नेशन सेंशन हॉलीडे है, यानी कि इस दिन हॉलीडे होगा एनुअली ऑन ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को। ये डेडिकेटेड हुआ है वर्ल्ड पीस से और specifically the absence of war and violence, यानी कि इस चीज़ को दर्शाता है कि वॉर नहीं होंगे और वायलेंस नहीं होगा।
Such as might be an occasion by the temporary ceasefire in combat zone for humanitarian aid access. Day was first celebrate हुआ था 1981 में and is kept by many nations और बहुत सारी नेशंस ने इसको आ, आ, क्या किया था, एक्सेप्ट किया था, पॉलिटिकल ग्रुप्स, मिलिट्री ग्रुप्स और पीपल्स ने। तो inaugurate the day United Nation peace bell rung यानी कि बजी थी यूनाइटेड नेशन हेडक्वार्टर में न्यूयॉर्क सिटी में। Bell is cast from the coins donated by the childrens from all continents except Africa. यानी कि बेल उस चीज़ से बनाई गई थी जो कॉइन्स डोनेट डोनेट किए गए थे चिल्ड्रंस के द्वारा सारे सारे कॉन्टिनेंट्स जो इसमें पार्टिसिपेट है एक्सेप्ट अफ्रीका, अफ्रीका को छोड़कर। And was a gift from United Nation Association of Japan से गिफ्ट मिला था as a reminder of the human cost of war. किस तरीके से जो वॉर होता है वो किस तरीके से ह्यूमन की कॉस्ट को दर्शाता है, यानी कि किस तरीके से उसमें ह्यूमंस की कैजुअलिटीज़, किस तरीके से उसमें नुकसान देखने को मिलता है। The inscription on its side reads long life absolute world peace, यानी कि ज़्यादा दिएंगे तो उससे क्या होगी, वर्ल्ड पीस बनी रहेगी। रिसेंट ईयर में a searchable map of events have been publish at U N dot organisation. अब देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ा सा शॉर्ट में। International day of peace observe होता है ऑल यूनियन मेंबर स्टेट्स के द्वारा। Type United Nation international declaration है। Celebration multiple world wide event है। डेट ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर और नेक्स्ट टाइम ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर दो हज़ार बाईस यानी कि आज के दिन। फ्रीक्वेंसी एनुअली बनता है। रिलेटेड टू किससे, पीस मूवमेंट से। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो ट्वेल्थ पेज पर दिया गया है। Intervention plea in Qutub Minar row dismiss, यानी कि अभी एक आदमी ने क्या करा है, कुतुब मीनार को लेकर एक प्ले डाली है, उस चीज़ को हटा दिया गया है, यानी कि उसको डिसमिस कर दिया गया है। Saket district court on Tuesday dismiss कर दिया intervention plea of Kumar Mahendra Devej Pratap Singh के, जिन्होंने प्ले डाली थी, जिन्होंने क्लेम किया था कि कुतुब मीनार बना हुआ है ऑन लैंड जो उनसे बिलोंग करती है, यानी कि उनकी ज़मीन पर ही कुतुब मीनार बना हुआ है। And has he should be made party to main suit filed in in court that demands worship right in the temple. जो इसके अंदर टेम्पल बनी हुई है उसके अंदर क्या हो, हमें राइट मिले पूजा करने का, inside the A S I protected monuments. Dismissing the pleas additional district जज दिनेश कुमार ने इनके प्ले को डिसमिस कर दिया है। Said that he will be hearing the main suit filed filed on behalf of Jain deity Tirthankar Lord Rishabh Deva in Hindu deity Lord Vishnu through their nest of friends that seeks restoration of 27 Hindus and Jain temples at the Quwwat-ul Islam Mosque inside the Qutub Minar next month.
अब इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, कुतुब मीनार। तो कुतुब मीनार के बारे में हमें पढ़ना है क्योंकि हमारे जो मॉन्यूमेंट्स हैं इंडिया में, जो सारे मॉन्यूमेंट्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बिलोंग करते हैं किससे, मुगल डायनेस्टी से। तो उस चीज़ को हमें सारे के सारे जो उन्होंने, अ, किसको इंडिया को जो मॉन्यूमेंट्स दिए हैं उसके बारे में हमें सबके बारे में कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत ज़रूर जानना है। तो कुतुब मीनार को हम कुतुब मीनार भी बोल सकते हैं और कुतुब मीनार भी बोल सकते हैं। ये एक मिनरेट है एंड विक्ट्री टावर है, यानी कि जीत के बाद इसको बनाया गया था, जब मुगल्स जीते थे जब उन्होंने इसको बनाया था। Forms part of an Qutub complex which lies at the site of Delhi में देखने को मिल जाएगा, फोर्टिफाइड सिटी में, लाल कोट में। ये फाउंडेड हुआ था तोमर राजपूत के द्वारा, तोमर राजपूत के द्वारा। It is an UNESCO world heritage site है, एक Mehrauli area of south Delhi India में। One of the most visited tourist post spots है, यानी कि यहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं। Mostly build between nine eleven ninety nine and twelve twenty में इसको बनाया गया था। It can be compare to sixty two metre all brick minaret of Jam in Afghanistan में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिल जाएगा। जो 62 मीटर है इसको हम मिनरेट ऑफ जैम बोलते हैं, of eleven ninety, which was constructed a decades or so before the probe start of the Delhi Tower. The surfaces of the both are elaborately decorated with inscriptions and geometric, uh, pattern. Qutub Minar has a shaft that is flattened with a super stylized stalactite bracket under the balconies at the top of the each state. Balconies भी आपको देखने को मिल जाएंगे इसके टॉप स्टेट पर, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे आपको बालकनी देखने को मिल जाएंगे टॉप रूफ पर। In general, minarets were slow to be used in India and are often detached from the main mosque where they exist. अब देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ी सी शॉर्ट में इंफॉर्मेशन। हाइट कितनी है इसकी, 72.5 मीटर्स। आर्किटेक्चर्स इस्लामिक आर्किटेक्चर ने इसको बनवाया था। टाइप क्या है, cultural. Unit, UNESCO world heritage site की उससे देख लेते हैं। क्राइटेरिया 4 है, डेजिग्नेटेड 1993 में। रेफरेंस नंबर नहीं याद रखना। कंट्री इंडिया में है और कॉन्टिनेंट किस में है, एशिया में। कंस्ट्रक्शन को हुआ था इसका starting nine eleven ninety nine by Qutubuddin Aibak ने इसको बनाया था और कंप्लीट किया था इसे 1220 में by his son in law Iltutmish ने। अब हमने कुतुब मीनार के बारे में सारा देख लिया। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो गाइज ये आर्टिकल थे जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद एंड नेवर गिव अप। और गाइज अगर आपको इस न्यूज़पेपर की पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वो FZ Classes, uh, Hindu PDF के नाम से, मैं लिंक भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम पर विजिट कर सकते हैं। Thank you.